हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ एक नहीं पूरे 30tips share करने वाली हूँ जो आपके रोज़ के काम को आसान बनाएंगे। चलिए देखते हैं फ्रेंड्स आज की हमारी पहली टिप्स कौन सी है। फ्रेंड्स, जब भी आपकी ये ऑल आउट की मशीन ख़त्म हो जाए इसे बिल्कुल भी फेंकें ना। आप जब भी इसे ऑन करें ऊपर में कपूर की एक टिकिया रख दें, जिससे क्या होगा ना आपके घर में एक बहुत अच्छी कपूर की भीनी भीनी सी खुशबू आएगी और मक्खी मच्छर भी नहीं लगेंगे। दूसरी टिप्स है फ्रेंड्स, इस मानसून सीजन में क्या होता है, बिस्किट बहुत जल्दी सिल जाते हैं। तो बिस्किट्स को रखने के लिए आपको करना क्या है, नीचे एक टिश्यू पेपर रखना है और उसके बाद जो भी बिस्किट्स आप रख रहे हैं ना उसे आप रख दीजिए और ऊपर से फिर एक टिश्यू पेपर डाल के इसको पैक कर दीजिए। एयर टाइट कंटेनर में आपका जो बिस्किट है ना बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। आप इसे ट्राई करके देख सकते हो। अगली टिप्स है फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। फ्रेंड्स, जब भी हम ब्रेड लेके आते हैं ना, ऊपर का जो ब्रेड है ना इसे कभी भी आप ना फेंकें। ये आपके सारे ब्रेड को ना अच्छे से फ्रेश रखता है। तो कभी भी ब्रेड नीचे से निकालिए, ऊपर से इसे ज़रूर पैक कर दीजिए। इससे क्या होगा, आपका जो ब्रेड है नीचे का बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा, सूखेगा नहीं और वो जब तक आप इसे ख़त्म नहीं करोगे आपके जो ब्रेड है वो फ्रेश रहेंगे। तो हमेशा ऊपर और नीचे का ब्रेड कभी भी ना फेंकें जब तक कि आपका ब्रेड पूरा ख़त्म नहीं होता है। ऐसी बहुत सारी टिप्स है आज की वीडियो में, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। फ्रेंड्स, इस तरह के जो छन्नी हमारे पास होती है इसका इस्तेमाल तो मोस्टली हम छानने के लिए करते हैं, बट क्या आपको पता है आपकी अगर नाइफ़ की धार कम हो गई है तो आप इस तरीके से इसको जब घिसोगे ना तो देखोगे आपके नाइफ़ की जो धार है ना काफ़ी शार्प हो जाती है। आप एक बार ज़रूर ट्राई करके देखना, इससे आपके फालतू के पैसे खर्च नहीं होंगे। अगले टिप्स के लिए फ्रेंड्स आपको लेना है एक टिश्यू पेपर और ये टिप्स मानसून से रिलेटेड है। इसमें आपको एक चम्मच नमक डालना है, चार पांच लौंग डालना है और रबर से बांध के इसकी एक पोटली बना लेनी है। इस पोटली को फ्रेंड्स आप किसी भी दाल के कंटेनर में रखिए, आपका दाल बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा क्योंकि नमक जो होता है वो प्रिजर्वेटिव का काम करता है। तो इस तरह की पोटलीज आप बना के सभी अपने अनाज में डाल सकते हो। अगली टिप्स है फ्रेंड्स, कभी-कभी गैस में क्या होता है फ्रेंड्स, साइड से गैस में लीकेज होती है। तो आपको करना क्या है, कोई भी साबुन ले लेना और इसको अच्छी तरीके से एक पूरा कोटिंग करके घिस लेना। एक कोट तैयार हो जाना चाहिए साबुन का। यहाँ पे भी आपको अच्छे से घिस लेना है। मैं जल्दी जल्दी करके दिखा रही हूँ आपको, ये अच्छे से घिसना है और उसके बाद आपको इसको रख देना है। और जब आप जलाओगे तो कोई भी गैस आपका इधर उधर से लीकेज नहीं होगा और ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। चलिए देखते हैं अगली टिप्स क्या है। फ्रेंड्स, हम जब भी अचार या जैम की बॉटल्स होती है उसको यूज़ करते हैं ना धोने के बाद, तो उसमें से एक स्मेल आने लगती है। उस स्मेल को हटाने के लिए आपको करना क्या है, मैच स्टिक लेना है और जला के ना कांच की बॉटल में डाल देना है। डालने के बाद आपको ढक्कन लगा देना है। उसके बाद आप जब ये बुझ जाए आप इसको निकाल दीजिए, कपड़े से पोंछ लीजिए। जो भी स्मेल इसके अंदर थी अचार की या किसी भी चीज़ की, वो इंस्टेंटली हट जाता है। फ्रेंड्स, आप जब भी मिक्सी का जार धोएं ना, जार को धोने के बाद इसे क्लॉथ पिन ज़रूर लगा के सुखाएं। इससे क्या होता है, आपके जार में कोई स्मेल नहीं आता है। फ्रेंड्स, आप कोई भी डिश बनाते हो तो देखते हो कि चम्मच ना फटाफट से सरक के गिर जाता है, उससे आप रबर लगा लोगे ना अगर चम्मच में इस तरीके तो बिल्कुल नहीं गिरेगा।
शूज़ फ्रेंड्स सुखाने का बहुत अच्छा तरीका आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। पॉलीथीन लीजिए और इस तरीके से लगा दीजिए और हैंग कर दीजिए, इससे सारा पानी गिर जाएगा और बरसात में आपके शूज़ फटाफट से जल्दी से सूख जाएंगे। बहुत अच्छी टिप्स है, ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। फ्रेंड्स इस तरह की जो पॉलीथीन हम सबके घरों में होती है, इसको आप ले लीजिए और इस तरीके से छोटे छोटे काट लीजिए राउंड शेप में, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स आप पिकनिक में जा रहे हो तो अचार की बॉटल को इस तरीके से सील करो, बिल्कुल भी लीकेज नहीं होगा। जर्नी में जा रहे हैं तो आपके पास अगर दवाई की बॉटल है या कोई ऐसी बॉटल है जो लीकेज होती है ना, तो आप उसको भी इस तरीके से पैक कर लोगे ना तो बिल्कुल भी लीकेज नहीं होगा। अदरवाइज़ क्या होता है फ्रेंड्स, बैग में, पर्स में अचार या तेल की जो बॉटलें हैं या दवाई की जो बॉटलें हैं ना, वो लीक हो जाती है और हमारा सारा जो सामान है वो ख़राब हो जाता है। तो ये ज़रूर करना बहुत काम की टिप्स है। कैंची की धार को तेज़ करने के लिए फ्रेंड्स पुरानी नेल पेंट की शीशी लीजिए, उसे फेंकिए मत और इस तरीके से उसको घिसिए, देखेंगे आप धार हो जाएगी। ये जो साबुन का हमारे पास रैपर होता है फ्रेंड्स, इसे हम मोस्टली फेंक देते हैं, बट इसे फेंकने की बजाय क्या करना है आपको, इसे बारीक बारीक कट कर लेना है, जैसे कि मैं अभी आपको वीडियो में बताऊंगी किस तरीके से कट करना है, ठीक है। तो इसको बारीक बारीक कट कर लेना और कट करने के बाद आपको करना क्या है, एक कोई भी ट्रांसपेरेंसी पॉलीथीन ले लेनी है और ट्रांसपेरेंसी पॉलीथीन में आपको छोटे छोटे होल कर लेने हैं। अब वो होल चाहे आप पहले कर लीजिए, चाहे आप कट मतलब डालने के बाद कट कर लीजिए। इसकी जो खुशबू होती है फ्रेंड्स बहुत स्ट्रॉन्ग होती है और ऐसा करने के बाद आप इस पैकेट को ना कहीं भी आप वार्डरोब में रखिए, शू रैक में रखिए, बहुत अच्छी सी भीनी भीनी सी खुशबू आती है आपके वार्डरोब से और इस मानसून में ना ये बहुत अच्छा काम करता है बैड स्मेल को हटाने के लिए। I hope tips आपको पसंद आई होगी। चलिए देखते हैं फ्रेंड्स अगली टिप्स कौन सी। फ्रेंड्स फ्रिज की जो ये किनारे का वायर होता है ना, मोस्टली बहुत ज़्यादा गंदा हो जाता है, तो इसे क्लीन करने के लिए बस आपको थोड़ा सा टूथपेस्ट वाइट वाला लेना है और ज़रा सा लगाना है, मैंने ज़्यादा ही लगा लिया। उसके बाद टूथब्रश लेना है, थोड़ा सा गीला करना है, पूरे वायर्स को आपको इस तरीके से क्लीन करना है। अगर आप क्लीन नहीं करोगे तो इसमें गंदगी जमती जाएगी और फिर से कॉकरोच भी पनपने लगते हैं। तो इसीलिए आप जब भी ये गंदा होना आप थोड़ा सा टूथपेस्ट ले लीजिए वाइट वाला और इस तरीके से क्लीन कर लीजिए। इससे बहुत अच्छी सी खुशबू भी आपके फ्रिज में आएगी और प्लस रबर भी बहुत अच्छे से क्लीन हो जाएगा। चलिए देखते हैं अगले टिप्स कौन सी है। फ्रेंड्स अगले टिप्स है ना खीरा को लेकर। फ्रेंड्स हम जब भी खीरा लेकर आते हैं ना तो क्या होता है, उसे अगर हम आधा कट करके रख देते हैं तो वो ना सूख जाता है। तो जब भी आप खीरा को कट करें बस थोड़ा सा पैटर्न चेंज कर दें, टूथपिक ले लें और उसे तीन तरीके से इस तरह से लगा दें और जो आपको बीच का पोर्शन है उसे यूज़ कर लें, फिर बाकी को ऐसे अटैच करके रख दें, बिल्कुल भी सूखेगा नहीं। जितनी ज़रूरत हो ऐसे कट करते जाइए, इसको बंद करते जाइए, यूज़ करते जाइए। अगली टिप्स है फ्रेंड्स, शीशे में अगर लिपस्टिक के निशान बच्चे लगा देते हैं तो बहुत गुस्सा हमें आती है उसे क्लीन करने के लिए। इसके लिए बस बहुत सिंपल सा हैक है, कोई भी ऑयल लेना कॉटन में और बस इसको ले लेना, घिस लेना, बहुत अच्छे से आपका जो मिरर है वो क्लीन हो जाएगा। बहुत ही अमेजिंग टिप्स है, ट्राई करके देख सकते हैं आप।
उसके बाद फ्रेंड्स ये हमारे पास आर्टिफिशियल इयरिंग्स हैं जो हम सभी बहुत ज़्यादा पहनते हैं, बट कई लोगों को इरिटेशन होने लगती है, खुजली होने लगती है। तो सिंपल सा हैक है, आप नेल पेंट ले लो, अगर ट्रांसपेरेंट है तो बहुत अच्छा है, मेरे पास फ़िलहाल नहीं था तो मैं कलर वाला ले ली हूँ और पीछे के पोर्शन में लगा दो। इससे क्या होगा, आप जब इसे पहनोगे बिल्कुल भी इचिंग नहीं होगी, कोई रिएक्शन नहीं होगा और ईजिली आप इसे कैरी कर सकते हो कोई भी पार्टी या फंक्शन में। इस तरह के छोटे छोटे हैक्स होते हैं फ्रेंड्स जो हमारे काम को आसान बनाते हैं और इससे कोई भी एलर्जी भी नहीं होगा, ट्राई करके देख सकते हो। फ्रेंड्स जब हमें रबर लेके आते हैं तो इसे बहुत दिन तक रखने के बाद ना ये सड़ने लगते हैं, गलने लगते हैं। तो बस रखने के लिए आपको करना क्या है, थोड़ा सा टैल्कम पाउडर ले लेना है और इसमें डाल देना है। टैल्कम पाउडर डालने के बाद आपको इसको अच्छी तरीके से थोड़ा सा मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद आप देखोगे आपका पाउडर ना कभी भी ख़राब नहीं होगा। ये आजमाई हुई टिप्स है, इसे ट्राई करके आप देख सकते हो। फ्रेंड्स हम कोई भी लिपस्टिक मतलब महंगी से महंगी लिपस्टिक लेकर आते हैं, फालतू के पैसे खर्च करते हैं, बट आप सस्ती सी कोई भी लिपस्टिक भी ले सकते हो और उसे भी आप ना अच्छा नौ मतलब लंबे समय तक टिका सकते हो एक हैक के ज़रिए। आप कोई भी लिपस्टिक ले लो जो आपकी मतलब लंबे समय तक नहीं टिकती है, उसको आप ले लो, उसमें आपको इस तरीके से लगाना है लिप्स में, फिर उसके बाद थोड़ा सा पाउडर ऊपर से स्प्रिंकल करना है। कोई भी पाउडर आप लेके स्प्रिंकल कर लो, स्प्रिंकल करने के बाद आप कोई टिश्यू पेपर ले लो और इस पाउडर को निकाल दो। आपका कोई सस्ता सा लिपस्टिक होगा ना, वो भी मैट फिनिश का बन जाएगा और 24 घंटे आप उसे लगा के रखोगे बिल्कुल भी नहीं ख़राब होगा। इससे आपको महंगी से महंगी लिपस्टिक खरीदने की ज़रूरत नहीं है, आपके पैसे की बचत होगी और यही लिपस्टिक आपका काफ़ी खूबसूरत लगता है, मैट फिनिश देता है, लंबे समय तक टिकता है, बस एक छोटे से पाउडर से हैक के द्वारा। तो कैसी लगी टिप्स कमेंट्स करके जरूर बताइएगा फ्रेंड्स। आप अपनी फेवरेट टिप्स मेरे साथ जरूर शेयर करेगा। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फ्रेंड्स इस तरह के इनो का पाउच होता है जो हम पीते हैं और फेंक देते हैं, बट आपको पता है इसका बहुत अच्छा यूज़ आज मैं आपको बताने वाली हूँ। आपको क्या करना है, इस तरीके से इसको होल कर देना है कोई भी पिन से, बारीक वाला ही लीजिएगा ताकि बारीक बारीक होलो। उसके बाद आपको क्या करना है, कपूर हम सभी के घरों में होता है और इस मानसून मानसून सीजन में ना कपूर का ये हैक बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा है। आपको क्या करना है, कुछ कपूर की टिकिया लेनी है, इसको इस तरीके से मोड़ना है और फिर सेफ्टी पिन लगा लेना है। सेफ्टी पिन लगाने के बाद आप इसे लगा लीजिए बाथरूम में, कमरे में, वार्डरोब में, जहाँ आप रखना चाहें रख सकते हैं। बहुत अच्छी कपूर की खुशबू आएगी और आपका घर पूरा महकेगा, मक्खी मच्छर भी नहीं आएंगे। तो है ना बहुत ज़्यादा यूज़फुल टिप्स। उसके बाद फ्रेंड्स इस मानसून में आप कपड़े धो रहे हैं, कपड़े आपके चमचमाते हुए नहीं निकल रहे हैं या गंदगी अच्छे नहीं साफ़ हो रहे हैं, बस आपको करना क्या है ना, आपके घर में एल्यूमिनियम फॉइल होगा, एल्यूमिनियम फॉइल ले लीजिए, उसके अच्छे अच्छे बॉल बना लीजिए, दो बॉल बना के आप इसमें डाल दीजिए। आप देखेंगे आपके कपड़े बहुत अच्छे वॉश होंगे और इस बॉल को आप पाँच से छः वॉश तक इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद आप इसे फेंक सकते हैं। बहुत अमेजिंग टिप्स है, ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। उसके बाद फ्रेंड्स चीज़ का ये पैकेट हम सभी लेकर आते हैं, बट इसको खोलने का एक बहुत अच्छा हैक है जो मैं आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ। आपको करना क्या, कटिंग नहीं करना है। कटिंग करेंगे ना तो आपका जो चीज़ है काफ़ी बेकार हो जाता है। बस आपको जो लिखा हुआ पोर्शन है ना, उस पोर्शन पे आपको थोड़ा सा झिल्ली को उठाना है, इस तरीके से खींचना है। आप देखोगे बहुत अच्छे से आपकी चीज़ की स्लाइस निकल जाएगी। किस किस को ये हैक पता रहा कमेंट्स करके जरूर बताएगा। मुझे ये हैक बाद में पता चला तो मैंने सोचा आपके साथ शेयर कर दूँ। बहुत ही अमेजिंग हैक है और सुबह के काम में ना आपका ये फटाफट से ईजी हो जाता है। तो कैसी लगी टिप्स कमेंट्स करना ना भूलें। चलिए देखते हैं अगली टिप्स कौन सी है। फ्रेंड्स, अभी गर्मी का मौसम है, मानसून सीज़न भी है और इसमें क्या होता है, हमारे पेट में बहुत सारा गैस बनने लगता है। तो आपको करना क्या है, बताशे को डालना है पानी में और बिल्कुल बताशे को गलने नहीं देना है, कुछ सेकंड्स के लिए डालना है। फिर उसके बाद ये जो बताशे हैं इन्हें आपको चबा चबा के खा लेना है और ये जो पानी है ना, इस पानी को भी आपको पी लेना है। आप देखोगे आपके पेट में इंडाइजेशन होगा, एसिडिटी की प्रॉब्लम होगी, कोई भी पेट से रिलेटेड दिक्कत है वो सारी दूर हो जाएगी। तीन से चार दिन आपको ये वाली टिप्स ट्राई करनी है। बताशा फ्रेंड्स बहुत हेल्दी होता है और ना इससे हमारे पेट की एसिडिटी, डाइजेशन, जलन सब इंडाइजेशन सारी चीज़ें दूर हो जाती है। ट्राई करना, फिर मुझे कमेंट सेक्शन में बताना। चलिए देखते हैं अगली टिप्स कौन सी है फ्रेंड्स। अगली टिप्स भी बहुत ज़्यादा यूज़फुल है, आपके बहुत ज़्यादा काम आएगी। अगर वीडियो कहीं भी आपको हेल्पफुल लगती है तो प्लीज़ एक लाइक करके मुझे मोटिवेट करिएगा। चैनल पे फर्स्ट टाइम है तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। फ्रेंड्स, प्याज हम सभी के घरों में होते हैं, आपको आधा प्याज कट करना है, थोड़े से लौंग लेने हैं, लौंग को इसमें अच्छी तरीके से आपको फंसा लेने हैं। इसको कहीं भी आप रखोगे, आप देखोगे आपके यहाँ अगर छिपकली है, कॉकरोच है या चूहे हैं ना, वो एकदम भाग जाएंगे। प्लस घर में एक बहुत अच्छी सी खुशबू आएगी। आप इसे ट्राई करके देखना, सारे कीड़े मकोड़े दूर हो जाते हैं। आजमाई हुई टिप्स है, बहुत काम की है, आप इसे ट्राई कर सकते हो, आपको बेहद पसंद आएगी, आपके बहुत सारे पैसों की बचत भी करेगी। इस तरीके से आपको रखना है बस। फ्रेंड्स, आजकल ना बाज़ार में बहुत सारे जो डुप्लीकेट चावल हैं, प्लास्टिक के चावल हैं, वो मिल रहे हैं। तो आपको पता करना है कि आपके चावल असली है कि नकली। तो आपको करना क्या है, एक गिलास पानी में चावल को डालना है। अगर चावल आपके नीचे तली में बैठ जाता है तो आप समझ जाइए असली चावल है। अगर चावल आपका तैरता है, ऊपर की तरफ फ्लोट होता है, तो आप समझ जाइए प्लास्टिक का चावल है और इसे आपको नहीं खाना है। अगर आप इसे खाएंगे तो आपकी फैमिली की हेल्थ पे असर पड़ेगा। इसके अलावा आप चाहो ना तो थोड़ा सा गैस स्टोव पे भी आप थोड़ा सा चावल को जलाओगे तो आपको पता चल जाएगा कि आपका जो चावल है वो असली है कि नकली है। बहुत बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल टिप्स है फ्रेंड्स, और इसे आप ज़रूर ट्राई करके देख सकते हो। फ्रेंड्स, इस तरह के खाली दवाई के पत्ते हम सभी के घरों में होता है और हम इसे फेंक देते हैं, बट क्या आपको पता है इससे जो क्लीनिंग होती है बहुत अच्छी होती है। फ्रेंड्स, जो हमारे गैस स्टोव होते हैं, जो इसका ये वाला पोर्शन होता है ये तो क्लीन हो जाता है, बट जो किनारा वाला पोर्शन होता है इसे क्लीन करने के लिए ना आप ये दवाई के खाली पत्तों का इस्तेमाल कर सकते हो। बस आपको उसको लेना है और इस तरीके से बस घिसना है। आप देखोगे जितनी भी गंदगी कोने कोने में फंसी होगी ना, वो सारी गंदगी बहुत अच्छे से निकल जाती है। तो किसी भी चीज़ को फ्रेंड्स फेंकने से पहले आप इस तरीके से इसका इस्तेमाल, इसका यूज़ ज़रूर करके देखें, आपको बेहद पसंद आएगा। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही है, आपको ये टिप्स पसंद आती है तो ज़रूर बताइएगा। फ्रेंड्स, इतनी सारी टिप्स में आपकी फेवरेट कौन सी है, आप कौन सा ट्राई करने वाले हो, कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा ताकि मैं जान सकूं। और आप मेरी वीडियो कहां से देख रहे हो ना, प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा ताकि मुझे भी पता चले कि मेरी वीडियोस कहां तक पहुंच रही है। चलिए देखते हैं आज की हमारी अगली टिप्स कौन सी है। अगली टिप्स है फ्रेंड्स, हम जब भी सब्जी हमारी फ्रिज में रखते हैं सूख जाती है ना, या बाहर रख के सूख जाती है, तो आप क्या करना है, उसमें पानी डाल देना, पानी में थोड़े आइस डाल देना। आप देखोगे आपकी सब्जी एकदम क्रंची कड़ी हो जाएगी, जो मुरझाया हुआ वो एकदम कड़क हो जाएगा। अगर फ्रेंड्स आप कोई अचार का जाम का बॉटल लाते हो और वो खुलता नहीं है ना, तो बहुत ज़्यादा मुश्किल होती है। हम सारे फैमिली मेम्बर्स को देते हैं कि इसे खोल दो खोल दो, बट आपको सिंपल सा हैक करना है और जिससे आप ना इस बॉटल को बहुत आराम से खोल सकते हो, क्योंकि ये वैक्यूम पैक्ड होता है तो जल्दी खुलता नहीं है।
तो इसके लिए आपको क्या करना है, कोई भी स्टील का स्पून लेना है और आपको इसके ऊपर ढक्कन जो है ना, इसके ऊपर आपको टैप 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 करना है इस तरीके से। कुछ देर तक करना है, कुछ सेकंड्स तक करना है, फिर आप इसको ट्राई करके देखना, आपका जो ढक्कन है ना एकदम मैजिक की तरह जादू हो जाएगा और बहुत अच्छे से खुल जाएगा। आजमाई हुई टिप्स है फ्रेंड्स, आज की जो सारी टिप्स मैं आपके साथ शेयर करती हूँ ना, सारी टिप्स आजमाई हुई है, फिर मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। जो टिप्स मुझे पसंद आती है वही मैं आपके साथ शेयर करने की कोशिश करती हूँ। चलिए देखते हैं फ्रेंड्स अगली टिप्स क्या है। फ्रेंड्स, मिठाई हम सभी खाते हैं, डब्बे हम सभी के घरों में होता है, हम मिठाई खा के इसे फेंक देते हैं। बट इस मिठाई के डब्बे का बहुत अच्छा ऑर्गेनाइज़ करके इसको ऑर्गेनाइज़र बना सकते हो। फ्रेंड्स, इस तरह के मसाले के पाउच हम सभी अपने घर में लाते हैं और ये इस तरीके से रख देते हैं। बट अगर आप इसे एक मिठाई का डब्बा जो है जिसे आप फेंक रहे थे इसमें आप ऑर्गेनाइज़ करके रखोगे ना तो ये बहुत अच्छे से आपकी चीज़ें ऑर्गेनाइज़ होगी। फ्रिज में आपको जब भी किसी मसाले के पाउच की ज़रूरत होगी फटाक से आप अपना मिठाई का डब्बा निकाल सकते हो, इसे यूज़ कर सकते हो। साथ ही साथ फ्रेंड्स, इस मिठाई के डब्बे में ना आप सब्जियाँ भी बहुत अच्छे से स्टोर कर सकते हो, क्योंकि सारे मॉइस्चर को ये एब्जॉर्ब करता है। जो आपकी सब्जियाँ होती हैं ना वो ख़राब नहीं होती हैं। देखिए कितने अच्छे से ये हमारा जो सामान है वो ऑर्गेनाइज हो गया एक मिठाई के डब्बे में। तो ये टिप्स ही बहुत ज़्यादा यूज़फुल है और आज के बाद कभी मिठाई के डब्बे को ना फेंके, आप इसे डेकोरेट भी कर सकते हो जिससे ये काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत भी लगता है। इसे आप टिश्यू पेपर होल्डर भी बना सकते हैं फ्रेंड्स, जैसे कि मैंने लास्ट वीडियो में आपके साथ शेयर किया हुआ है। फ्रेंड्स, आजकल चश्मे हम सभी पहनते हैं, आजकल बच्चे बच्चे को चश्मा लग जाता है, बट आप देखते हैं कभी कभी इसमें स्क्रैच लग जाता है और इसमें वो शाइन नहीं होती है जैसा कि हम खरीद के लेके आते हैं। तो आज वही हैक मैं आज आपके साथ शेयर करूँ जिससे आप चश्मे को क्लीन करोगे ना तो आपका चश्मा एकदम नए जैसा हो जाएगा, एकदम चमचमाता रहेगा। तो आपको करना क्या है, फैमिली मेम्बर्स में जितने भी चश्मे आपको क्लीन करने हैं या एक दो भी करना है, सारे चश्मे को आप ले लो और देखना कैसे क्लीन होता है। बिल्कुल किसी साबुन, किसी डिटर्जेंट, किसी किसी भी चीज़ की हमें ज़रूरत नहीं पड़ेगा। बस आपको क्या करना है, अपना फ्रीजर खोलना है, फ्रीजर में आपको इस चश्मे को रखना है और पाँच से दस मिनट के लिए आप इसको रखोगे और उससे कम समय भी रखोगे ना तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसके बाद आप इसको बंद करके रख दीजिए और फिर कुछ समय बाद आप इसमें निकालिए। आप देखेंगे चश्मे में एक वेपर्स जम जाते हैं, पानी सा आपको देख के लग रहा होगा। उसके बाद आप इसे निकालिए, टिश्यू पेपर लीजिए या चश्मा पोंछने का कोई सॉफ्ट सा कपड़ा लीजिए, आप इसे क्लीन करना, देखना आपके चश्मे की जितनी भी स्क्रैच थी, जितनी भी गंदगी थी वो सारी क्लीन हो जाएगी। साथ ही साथ आपके सन, आपके जो ग्लासेस हैं उसमें एक अलग सी चमक आ जाएगी। तो बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल टिप्स है फ्रेंड्स, आप इसे ट्राई करना, फिर आपको पता चलेगा कि कितने अच्छे से हमारा जो चश्मा है वो क्लीन होता है। मैं बीच बीच में इसी तरीके से अपने घर के सारे चश्मे को क्लीन कर लेती हूँ। तो आज की वीडियो बस यहीं तक थी। आई होप आपको पसंद आई होगी। कहीं किसी पॉइंट भी पसंद आती है तो please like, share, comment and subscribe my channel. And thank you so much for watching my video guys. Bye bye and take care.